Good afternoon, second class. Today we will learn about capitals of states and union territories of India. आज हम इंडिया में इंडिया की स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज की जो कैपिटल्स हैं उसके बारे में जानेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम यूनियन टेरिटरीज की कैपिटल्स के बारे में जानेंगे, उसके बाद स्टेट्स की कैपिटल्स, ठीक है। सबसे पहले यूनियन टेरिटरी हमारी जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर की टू कैपिटल्स होती हैं, ठीक है। समर कैपिटल इसकी होती है श्रीनगर, ठीक है, और विंटर में इसकी कैपिटल होती है जम्मू। नेक्स्ट लद्दाख, लद्दाख की कैपिटल होती है लेह, ठीक है। उसके बाद चंडीगढ़, चंडीगढ़ की कैपिटल चंडीगढ़ ही होती है, ठीक है। नेक्स्ट दिल्ली, दिल्ली की कैपिटल भी दिल्ली ही होती है। उसके बाद यूनियन टेरिटरी है हमारी दमन एंड दीव, दमन एंड दीव की कैपिटल होती है दमन, ठीक है। उसके बाद दादर एंड नगर हवेली, इसकी कैपिटल होती है सिलवासा, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद हमारी है लक्षद्वीप, लक्षद्वीप की कैपिटल है कावरती, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है पुडुचेरी, पुडुचेरी की कैपिटल पुडुचेरी ही होती है, ठीक है। उसके बाद है हमारे ये देखो अंडमान एंड निकोबार, अंडमान एंड निकोबार की कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। ये हो गई हमारी यूनियन टेरिटरीज की कैपिटल्स। अब हम स्टेट्स की कैपिटल्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले ये देखो हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला, ठीक है। उसके बाद उत्तराखंड, उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून, ठीक है। नेक्स्ट हरियाणा, हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़, ठीक है। उसके बाद राजस्थान, राजस्थान की कैपिटल है जयपुर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ। नेक्स्ट मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। नेक्स्ट गुजरात, गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, ठीक है। उसके बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई, ठीक है। उसके बाद गोवा, गोवा की कैपिटल है पणजी। उसके बाद कर्नाटका, कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु। उसके बाद केरला, केरला की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, ठीक है।
तिरुवनंतपुरम। उसके बाद तमिलनाडु, तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई, ठीक है। उसके बाद आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की कैपिटल है हैदराबाद, ठीक है। उसके बाद तेलंगाना, तेलंगाना की कैपिटल भी हैदराबाद है, ठीक है। उसके बाद छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायपुर। नेक्स्ट ओडिशा, ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, ठीक है। नेक्स्ट वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल की कैपिटल है कोलकाता, ठीक है। उसके बाद झारखंड, झारखंड की कैपिटल है रांची, ओके। उसके बाद बिहार, बिहार की कैपिटल है पटना, ठीक है। सिक्किम, सिक्किम की कैपिटल है गंगटोक, ठीक है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर, ठीक है। उसके बाद नागालैंड, नागालैंड की कैपिटल है कोहिमा, ठीक है। उसके बाद असम, असम की कैपिटल है दिसपुर, ठीक है। उसके बाद मणिपुर, मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल, ठीक है। नेक्स्ट मिजोरम, मिजोरम की कैपिटल है आइजवाल, ठीक है। उसके बाद त्रिपुरा, त्रिपुरा की कैपिटल है अगरतला, ठीक है। मेघालय, मेघालय की कैपिटल है शिलोंग, ठीक है। तो ये थी हमारी स्टेट्स की कैपिटल्स, ठीक है। आज हमने यूनियन टेरिटरीज और स्टेट्स की कैपिटल्स के बारे में जाना। और एक और चीज़, जो हमारी जो हमारे इंडिया है, हमारे इंडिया की कैपिटल है न्यू दिल्ली, ठीक है। जो हमारी कंट्री है इंडिया, हमारी कंट्री की कैपिटल है न्यू दिल्ली, ठीक है स्टूडेंट्स। आज हम इतना ही पढ़ेंगे। Okay, thank you, have a nice day.